आम तोर पर कई computer users है वो घर पे ही computer यूज़ करते हैं और उनके वज़े से उनके पास है वो PC है वो अलग-अलग operating system के PC होते हैं और कई बार अचानक computer चलते चलते अचानक बंद हो जाता है ऐसे में वो क्या करते हैं किसी भी hardware engineer को phone करते हैं और अपना PC है वो दिखाते हैं और वे पांच या 10 मिनिट के अंदर PC को ठीक करके चले जाते हैं और आप से बड़ी रकम है वो लेके चले जाते हैं इससे आप पैस समझने से ज़्यादा ठगने वाली बात होती है तो मैं आज इन सभी problem और इनके solution के बारे में बात करूंगा computer में कहीं तरह की problems आती है और उन्हें repair करवाने में हम बहुत सारे पैसे हैं वो खर्च कर देते हैं आज मैं ऐसे ही कुछ computer की problems और उनके solution के बारे में बताने वाला हूं जिसे आप follow करके 80% तक आप अपने computer को है वो घर पे ही बैठे ठीक कर सकते हो हलो दोस्तों मैं सत्यपाल सर्वा टेकनिकल दोस्त इंडिया में आपका स्वागत करता हूं तो चलिए शरू करते हैं computer start नहीं हो रहा है बार बार बंद हो रहा है और continue beep की आवाज आ रही है तो इसका मतलब क्या है computer के अंदर dust है वो जहाम हो गया है इससे आपको क्या करना है simply अपने जो CPU उसको खोलना है और रेम निकालनी है और रेम के जो गोल्डन गोल्ड कलर के जो कोपर के जो होते हैं पिन से निकलिवे होते हैं उनको आपको एक रबड से अच्छी तरीके से साफ करके और क्लीन करके उसको वापस PC के अंदर लगा देना है तो वो problem हट जाएगी नौट आपको एक बात बता दूं यदि ये solution तब ही होगी जब beep वो continue आ रही है यदि beep चारवार आरही है चारवार आके रुख जाते है तब अलग तरीके से ये problem है उसकाlier अलग तरीके से होगा तीन बार आ है दो बार आ रही है एक बार आ रही है तो उसका अलग से होगा यह प्रोब्लम तभी होती है जब बीप है वो कंटिन्यू आती है तो इस बात का विशेज ध्यान रखे और दो बीप या तीन बीप अलग अलग आ रही है उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा तो नेक आपके कंप्यूटर है वो बार बार रिस्टार्ट हो रहा है तो इसका मतलब आपका जो MPS है पावर सप्लाई है वो और हीट हो रहा है तो इसका जो और हीट होने का कारण क्या है इसके बारे में आपको बात करेंगे उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि मदर बोर्ड को व वो बार-बार है, वो क्या हो रहा है, रिस्टार्ट हो रहा है, इसकी वज़ए आपका मदर बोर्ड नहीं है, MPS है, मतलब पाउर सप्लाई है, तो इसके लिए क्या करना होगा आपको, तो मैं आपको बताता हूँ, इसका सोल्यूशन है, सबसे पहले MPS बोक्स को चेक करके पत से पहले, आपको MPS को CPU और मदर बोर्ड से अलग करना है, फिर इसमें आपको एक केबल लाइन है, जिसमें से AB 20 या चोईस, continue connected मिलेंगे, जिससे 20 पिन होती है, या चोईस पिन होती है, इसमें से आपको ब्लेक वाइर और ग्रीन वाइर, ध्यान रखना, ब्लेक वाइर और को एक साथ सोट करना है, सोट करने के बाद अगर आपका जो power supply है, या MPS है, वो start हो गया है, तब इसका मतलब आपका MPS जो power supply है, वो सही है, यदि start नहीं हुआ है, तो आप किसी शोप पे जाके उसे नयार खरीद सकते हो, प्रोब्लम नमबर 3, आपको क्या करना है, यदि आ बाद में भी आपका computer बार-बार restart हो रहा है, इसका मतलब कि आपका processor है, वो overheat हो रहा है, तो आपको करना क्या है, simply अपने CPU को खोलना है, खोलने के बाद, पर इसके लिए वेसे मेरा अलग से वीडियो बनाया हो है, मैं आपको link दे दूंगा नीचे, तो आप जाके देख सक computer का वो ठंडा हो जाएगा, फूल हो जाएगा, उसके बाद आप अपने computer को चला सकते हो, और यदि फिर भी बार-बार heat हो रहा है, restart हो रहा है computer, तब आपको fan का dust है, वो clean करना है, या आप उसके उपर paste लगा सकते हो, paste भी आपके पास available नहीं है, तो आप call gate लगा के भी काम चला सकते हो, जिसके होज़े से आपका computer वो overheat नहीं होगा, तो बार-बार restart होने के ये दो कारण हो सकते हैं, एक तो जो power supply है, ये MPS है, और दूसरा है, जो processor है, वो overheat हो जाता है, ठीक है दोस्तों, तो चलिए next tip पे बात करते हैं, तो दोस्तों problem नमबर 4 की बात करते हैं, या HDD hard X के अंदर कोई ना कोई problem है, तो इसका solution क्या करना है, आपको screen पर दिख रहा होगा, इस type की जो आपके computer के अंदर screen आ रही होगी, तो इसका मतलब, या तो आपकी system में जो RAM डली होई है, उसमें कोई दिक्कत है, या फिर आपके system है, उसमें hard X HDD खराब हो सकते हैं, उसमें से 2 RAM डली होई, तो आप एक RAM निकाल के चेक कर लेना, और जिस RAM से चलना है, तो इसका solution है, फर्स RAM को आप चेक करो, या आपके computer में 2 RAM है, तो एक RAM निकाल कर दूसरी RAM पर ही computer सिर्फ चलाओ, और फिर भी यह दि blue line आ रही है, तो आपको क्या करना है, RAM problem तो नहीं है, इसका solution अगर आपको चेक करना है, तो computer में blue screen 100 हो रही है, तो आपको hardX replace करो, क्योंकि 100% इसमें से 70% blue screen आ रही है, आपको computer पर दिख रही है, इसका आने का सिधा-सिधा सा मतलब होता है, कि 20% RAM में problem होती है, और 80% hardX के अंदर problem होती है, और 10% जो, sorry, 70% hardX के अंदर problem होती है, और 10% है, वो operating system के अंदर problem होती है, दोस्तों बात करते हैं, पांच number problem कि, यदि computer आपका proper चल रहा है, CPU proper चल रहा है, लेकिन फिर भी display हो so नहीं हो रही है, तो इसका सिधा सा मतलब है, या तो आपका monitor है, LCD है, उसमें कोई दिक्कत है, या उसकी जो VGA cable है, उसके अंदर कोई ना कोई problem है, तो उसको replace करिए, change करिए VGA cable को, और आपका computer वो display हो so करने लगे, अगर LCD power cable lose है, या खराब होई है, तो monitor में display नहीं होगी, अगर ऐसे में आप first power cable को change करके देख सकते हो, फिर भी same problem ही है, तो LCD monitor को replace करना पड़ेगा, क्योंकि LCD या monitor में कोई ना कोई problem है, तो problem नंबर 6 की बात करते हैं, तो simply क्या होता है, कई वार अपने CPU पे touch करते हैं, तो हमें current लगता है, तो उसकी वज़े क्या है, आप यदि जो power cable use कर रहे हो, तो जैसे आपको मैं photo के अंदर दिखा रहा हूँ, यदि ऐसी cable आपके पास आप यूज़ कर रहे हो, और उसके अंद पी-सी के लिए 3-pin power cable use करें, आपकी problem का solution हो जाएगा, अगर फिर भी current आ रहा है, तो आप electric sitting board, यानि जो आपका motherboard है, उसमें कोई ना कोई ऐसी problem है, जिसकी वज़े से CPU में अर्थिंग बन रहा है, या वो कोई ना कोई touching हो रहे है, जिसकी वज़े से, तो दोस्तो problem number 7 की बा होती है, उसके अंदर जो वीजी आप लगाते हो, PC के अंदर लगाते हो, या LCD के अंदर लगाते हो, तो उसको जो screw है, वो एकदम अच्छी तरीके से proper है, वो कस्दे, और फिर भी ये ये इसा हो रहा है, तो आप उनको निकाल के देखें, उनके अंदर जो पिने हुए है, और जैसे मैं आपको एक केबल दिखा रहा हूं, वीजी आ केबल जिसको आप देख पा रहे हो, इसक्रीन के अंदर ये कहीं से कटी हुई भी हो सकते है, जिसकी वज़े से भी आपका जो computer है, वो server जो असानी से है, वो color नहीं दे रहा है, तो इसे आप skip करके color accept कर सकते हो, औ भी नहीं हो रहा है, तो वीजी केबल को आपको चेंज करना पड़ेगा, तो इसका मतलब वीजी केबल के अंदर आपके problem है, जो problem number 8, ये लगबग सबके ही होती है, कि proper आपका जो MPS है, power supply भी एकदम सही से चल रहा है, mother board भी सही से चल रहा है, फिर भी फेल, आपका जो CPU है वो बार-बार बंद हो रहा है, तो इसका सिदा सार्त आपको एक रेम निकाल के चेक करना है, ये फिर भी नहीं चल रहा है, तो इसका मतलब आपके mother board में कोई ना कोई problem है, तो आप mother board है, वो आपको चेंज करना पड़ेगा, तो दोस्तों आपको जानकारी कैसी लगी, आप आपको वीडियो helpful है, आपको knowledge मिल रहा है, तो एक like तो बनता है, ये आप चैनल पर पहली बार आए हो, तो चैनल को subscribe जरूर करिएगा, आज के लिए एकना ही, टाटा बाई बाई बाई, अब मिलते हैं next वीडियो में, धन्यवाद